कैसे आप लोग आसा करते बहुत अच्छे होंगे और हम लोगी तरह स्माइल कर रहे होंगे तो आज हम और हमाई दीदी बताने वाली सूट की कटिंग वो कैसे होगी आप लोगों को दिखाएंगे इसमें चलिए कटिंग स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम इसका नाप देख लेते हैं तो नाप है सीने की चोड़ाई 30 लंबाई 30 और बाजू 16 प्लस 8 है 16 लंबाई है 8 मौटाई है बाजू की और जो कमर पर आएगा वो आएगा 16 इंची तो चलिए हम इसी का कॉर्डिंग सूट की कटिंग आपको बताएंगे तो यह जो सूट है जो दामन पर कड़ाई आती है यहां पर जो कड़ाई आती है फ्रेंट पर वाला सूट है यह वाली कड़ाई दामन पर आएगी तो इसमें लोगों से अक्सर गलती हो जाती है कि यह दामन होता है वो उचा नीचा हो जाता है या फिर कटिंग मतलब डिज तरीके से आपको डबल फोल्ड करना है और इसे सही से सेट करने के बाद हमें यहां पर मेंकाम है यहां पर यहां पर देखिए जो डिजाइन है इसे परफेक्ट मिलाना है अगर इसे परफेक्ट नहीं मिलाएंगे तो दावन उचा नीचा हो जाएगा और डिजान की वज़े से उचा नीचा ही रखना पड़ेगा काट भी नहीं सकते तो इसलिए इसे ढंग से यहां पर मिला देना है सही से मिलाने के बाद अब हमें क्या करना है इसकी लेंथ नापनी है तो चली हमें इसकी लेंथ नाप लेते हैं जो हमारी लेंथ थी वो थी 30 इंची तो हम इसे 30 इंची पर निसान लगा देते हैं उसके बाद 1 इंची एस्टा मार्जन अब हमें सीने की चोड़ाई के इसाब से लगाना है तो सीने की चोड़ाई थी वो तीस इंची थी तो उसका हम चौथा हिस्सा लगा लेंगे साड़े साथ इंची पर निसान लगाएंगे यहाँ पर हम साड़े साथ इंची पर निसान लगाते हैं यहां पर निसान लगाने के बाद हम इसमें दो इंची एष्टा मार्जन लेंगे अब इसके बाद हमें गले के लिए निसान लगाना है तो गले के लिए हमने छे इंची निसान लगा लिया है उसके बाद यहां पर चौड़ाई रखेंगे वो हम रखेंगे डिजान वाले गले के लिए तीन इंची तो यहाँ पर ठ्रेंट पर हम आगे वाले पार्ट में ही डिजान डालेंगे तो हमने याँ तीन इंची पर निसान लगा लिया है उसके बाद सोल्डर का निसान लगाएंगे तो सोल्डर हमने रखे हैं सात इंची के और इस निसान को इस तरीके से लंबा थोड़ा कर देना है उसके बाद हम लगाएंगे आर्म हॉल के लिए निसान तो यहां से इस निसान को इस तरीके से लगा देना है और यहां पर हमें छेंची पर निसान लगा देना है आर्म होल के लिए और इस निसान को इस तरीके से रांड में मिला देना है अगर इस तरीके से नहीं लगाना है तो यहाँ पर आप लोग इस तरीके से फिस्ता रख कर और इस निसान को पहले सही से मिला लें उसके बाद इस में से एक इंची माइनस कर दें देखिए हमने परफ उसके बाद जो कमर पर हमारा था वो 17 था तो उसका हमने ही आप आठ इंचीा सलगा लिए यहसके बाद इस्हान को यहां पर मिला देना हरा है अब यहां पर हमें कि लूझा देनी है तो मिलम मने दाल एक inच इंची की यहां पिरती आप अब हमें नगानी है दामन वाले निसान तो दामन हमें रखना है 16 इंची का उसका हमने हाप रख लिया है आठ इंची यहां से हमने आठ इंची रख लिया है आठ इंची पर निसान लगा देते हैं उसके बाद इसमें दो इंची एश्टा मार्जन लेंगे अब यहां पर चौक वाला जो हिस्सा यहां पर भी हम दो इंची एश्टा मार्जन ले लेंगे अब जो मार्जन वाला पोर्सल है वहां पर हम मार्जन वाला निसन लगा देंगे और जो परफेक्ट वाला है वहां वो परफेक्ट वाला निसन लगा देंगे अब मार्जन यह तो परफेक्ट वाली हो गई यह मार्जन वाली हो गई यहां पर हमें मार्जन नहीं लेना यहां पर हमें परफेक्ट ही कटिंग करनी है वह सिलाई में जाएगा उतना ही मार्जन हो जाएगा तो यहां से हमें काट के अलग कर देना है तो चलिए हम इससे काट काट कर देए यहां पर हमने देखी काट कर अलग कर दीया है कि यहां से हमने मैं पूरा काट कर सब गला भी नहीं काटा है क्योंकि यहां पर बनेगा a डिजयेन वाला गला क्ला तो यहां पर भुक्रम डाल के पहले हम गला तयार करें उसके बाद हम से अटेच करके और काट के हटाएंगे तो अभी हमें से नहीं काटेंगे अगर आपको नौर्मल गला चाहिए तो गोल गला के लिए हम इसां पर बता रहें आपको दो इंची काटना है यहां पर दोंची पर निसान लगाना है इस तरीके से और लेंद्व हमें रखनी है छेंची रखना यहां पर और यहां पर हमें दो इंची पर और निशन लगाना है और इन निसानों को एक दूसरे निसान से यहां पर राउंड करना है और इस तरीकी से हमें मिला देना है इसे काटकर अलग कर देना है हम इसे नहीं काटेंगे क्योंकि हमें बनाना है डिजान बाला गला तो हम इसे बिल्कुर नहीं काटेंगे अभी इसे रख देंगे साइड और हमने बागी के कपड़े से इसे डबल फोल्ड करके बैक साइड निकालना है तो इस कपड़े को हम इस पर बिछा लेंगे इस तरीके से यो फ्रेंट वाला पार्ट है उसे सही से सेट करने के बाद हम उसी के अकॉर्डिंग काट के हटा देंगे इसी तरीके से इसे काट कर हटा देंगे तो चलिए हम इसे काट कर हटा देते हैं अगर आपका कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें और हम उसका जवाब जरूर देंगे आपको यहां से हमने काट दिया है दोनव पार्ट हमारे बने के तैयार है इस तरीके से यह फ्रेंट है और यह वेक साइड का है अब हमें क्या करना है एक कामा यह जो गला है इसका प्रेंट का अब बैक साइड का काला है बहु भी हम नहीं काटेंगे कि डिजान के अकॉर्डिंग इसककर बनाएं स्लीप तो इस कपड़े को मैं deste करिकर किया और इसे एक और पार फोल्ड किया मतलब 4 फोल्ड हो गया अब जहां पर हमने सही से सेट करना है है अब हमें इसकी लेंधन आपनी है तो हमारी यहां पर पहले जेरींची हम करीब हैं पर स्लाई जालेंगे वो हम चोड़ेंगे उसके बाद लेंग्थ किनिया तो लेंथ यहार मार्जन सोला पंप किनिर साल लगा द या उसके बाद एक इंची एश्टा मारजन और यहां पर हमें जो चॉड़ाई architects है चोड़ाई बोधी 8 इंची तो हम उसका हाफ 4 इंची लगा दिया, निशान इसका बाद 2 इंची एष्टा marjan है अब इस निसान को marjan वाले निसान से मिला देंगे और इस निसान को भी शिदा करके इस तरीके से मिला देंगे अब यहाँ पर हमें दो इंची डाउन करना है अगर ज्यादा मौटा इंसान है तो फिर यहाँ पर आपको धाईंची डाउन करना है लेकिन नॉर्मल साज के लिए दो इंची डाउन करें इस तरीके से देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारी रॉंड में निसान लग गया है अब इसे हम काट के अलग कर देंगे देखिए यहां पर हम काट के अलग कर देंगे इस तरीके से इस method को आप एक बात अजमाईएगा जरू इस method से अगर काटेंगे तो बहुत ही सुन्दर slips निकल काएंगी अब देखिए यहाँ पर पूरी cutting हमारी हो चुकी है हमने slips भी काट ली है और friend और website दोनों के part काट ली है तो यहाँ पर हमने अभी गला नहीं काटा है क्योंकि यहाँ पर हमें बनाना है design तो हम कई बार कैच चुके हैं बनानी तो आपको पता ही होगा तो यहाँ से हम इस तरीके से बोट ने गले की तरह बनाएंगे और उसमें कुछ डिजान करेंगे तो वह हम बताएंगे आपको इस्टिच करते वक्त आप लोग वीडियो जरूर से देख लें इस्टिचिंग की वीडियो हम डिस्क्रिप्श झाल